Hello friends, welcome back to my channel Study Corner. मैं रिचा, आज की हमारी हमारा ये वीडियो बेहद ही इम्पोर्टेंट होगा आपके लिए, बेहद ही हेल्पफुल होगा। जैसा कि आपको पता है कि इस वक्त कोरोना जो है एक बहुत ही भयानक महामारी का रूप धारण किए है हमारे देश में। उससे बचाव का हमारे पास सिर्फ कुछ ही तरीके हैं, जैसे कि पहले तो आप मास्क का यूज करिए, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करिए और उसके बाद जो एक मेन औजार के रूप में इस जंग, इस कोरोना से लड़ने में हमारे काम आ रहा है तो वह है वैक्सीनेशन। तो आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके मन में उठ रहे बहुत से सवालों के जवाब दूंगी, जैसे कि बहुत से लोगों का क्वेश्चन होता है कि कौन सी वैक्सीन बेस्ट होती है या फिर वैक्सीन के साइड इफ़ेक्ट क्या हैं, हमें वैक्सीन वैक्सीनेशन करवाना चाहिए या नहीं करवाना चाहिए। ऐसे बहुत से क्वेश्चन हैं जिनका जवाब हम अपने आज के इस वीडियो के माध्यम से आपको देंगे। देश भर में लगातार बढ़ते CORONA VIRUS केसेस को देखकर लोग वैक्सीन के पीछे भाग रहे हैं। कुछ लोगों में होड़ मची है वैक्सीनेशन करवाने की, वहीं बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो वैक्सीनेशन से डर रहे हैं और उससे पीछे हट रहे हैं। तो आज का हमारा ये वीडियो इसी टॉपिक पर बेस्ड होगा। वैक्सीन से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आपके मन में आते हैं वो सभी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। अपने आज के इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो में अंत तक बने रहा करिए और अगर वीडियो पसंद आया करे तो वीडियो को लाइक कर दिया करिए, शेयर कर दिया करिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स में। और अगर आप हमारे चैनल में नए व्यूअर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन के बटन को ऑन कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। और अगर हमारा ये वीडियो आपको हेल्प करता है या आपको हेल्पफुल लगता है तो कमेंट करके ज़रूर बताया करिए। आपका एक कमेंट हमें मोटिवेट करता है आगे ऐसे ही कुछ अच्छे वीडियोस बनाने के लिए। तो चलिए हम अपने आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कुछ कॉमन क्वेश्चंस पे आते हैं जो कि लगातार लोगों के मन में उठ रहा है। तो हम सबसे पहले उन सवालों के जवाब देंगे, उसके बाद आगे बढ़ेंगे और आपको वैक्सीन से रिलेटेड बहुत सी इंफॉर्मेशन इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। तो जैसा कि आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा, पहला question, what are the common side effect and how long do these side effect last. तो पहला ही क्वेश्चन, जब भी वैक्सीन लेने की बात होती है, वैक्सीन लगवाने की बात होती है, तो हमारे मन में यही क्वेश्चन आता है कि वैक्सीन लगवाने के बाद हमें क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है और वो साइड इफ़ेक्ट हमें कितने दिन तक बना रह सकता है। तो ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है जो आप सभी के मन में उठता है।
तो बहुत से डॉक्टरों की जो रिपोर्ट है, जो उनकी सजेशंस है, उसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो जो वैक्सीन का कॉमन साइड इफ़ेक्ट है, बहुत ही माइनर साइड इफ़ेक्ट होता है। जैसे कि जहाँ पर भी वैक्सीनेशन होती है उस एरिया में आपको पेन हो सकता है, स्वेलिंग हो सकती है थोड़ा बहुत, या फिर कभी-कभी क्या होता है आपको फीवर हो सकता है, सर दर्द हो सकता है और थकान महसूस हो सकती है। तो ये कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं वैक्सीनेशन के बाद के। अब बात की जाए कि ये जो साइड इफ़ेक्ट हैं ये कितने दिनों तक रह सकते हैं हमारी बॉडी में, तो ये एक या दो दिन तक आपकी बॉडी में देखने को मिल सकते हैं वैक्सीनेशन के बाद। उसके बाद बिल्कुल नॉर्मल आपकी बॉडी हो जाएगी। उसके बाद एक जो दूसरा टाइप का क्वेश्चन उठता है वो ये होता है कि should people having diabetes, asthma और high blood pressure take the vaccine. तो ऐसे रोगी जो पहले से जो डायबिटीज़ से पीड़ित हैं, जो अस्थमा के शिकार हैं या हाई ब्लड प्रेशर वाले जो लोग हैं या जिनकी कीमोथेरेपी चल रही है, ऐसे लोग क्या वैक्सीनेशन करवा सकते हैं या नहीं? तो हाँ, वैक्सीन सबको लगवानी चाहिए, वैक्सीनेशन सभी को करवाना चाहिए। बस जो किसी बीमारी से पीड़ित हैं वो एक बार वैक्सीनेशन से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लें, एक बार अपने सारे टेस्ट करा लें, उसके बाद वो वैक्सीनेशन करवाएं। लेकिन वैक्सीनेशन करवाना सभी के लिए ज़रूरी है। वैक्सीन का आपकी पर्सनल बीमारी से कोई लेना देना नहीं है। आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चंस पे चलते हैं कि और क्या क्वेश्चन आपके मन में आ सकता है। तो एक और क्वेश्चन आ, आ रहा है इस वक्त वैक्सीन को लेके जो बहुत ज़्यादा डर लोगों में फैल रहा है, वो ये है कि बहुत सी कंट्री में देखने को मिला है आफ्टर वैक्सीनेशन, वैक्सीन लगने के बाद लोगों में ब्लड क्लॉटिंग की प्रॉब्लम हो जा रही है, जिससे उनकी मृत्यु हो जा रही है। मतलब ब्लड क्लॉटिंग की वजह से उनकी मृत्यु हो रही है आफ्टर वैक्सीनेशन। तो इस वजह से भी लोगों में वैक्सीन को लेके बहुत ज़्यादा डर है। तो आइए इस डर को भी मैं दूर करती हूँ। देखा गया है कि जो वैक्सीन लगने के बाद ब्लड क्लॉटिंग की प्रॉब्लम हो रही है और लोगों की मृत्यु हो रही है, तो सबसे पहले तो ये जो ब्लड क्लॉटिंग का केस सामने आया था ये कहाँ पर देखने को मिला था आपको? तो यह सबसे पहले इस नॉर्वे में देखने को मिला था। यहाँ पर जो चार हेल्थ वर्कर थे उनकी मृत्यु हो गई थी वैक्सीन लगवाने के बाद, क्योंकि उनमें ब्लड क्लॉटिंग की प्रॉब्लम हो गई थी।
जो ये ब्लड क्लॉटिंग की प्रॉब्लम है, बात की जाए कि ये किस वैक्सीन को लेने के बाद हो रही है, तो यह एस्ट्राजेनेका वैक्सीन जो कि ऑक्सफोर्ड की वैक्सीन है, इसको लेने के बाद हो रही है। हमारे भारत में बात की जाए तो एस्ट्राजेनेका वैक्सीन के रूप में Covishield वैक्सीन का प्रयोग किया जा रहा है। तो फिलहाल सबसे पहला केस ब्लड क्लॉटिंग से जो देखने को मिला वह नॉर्वे में चार हेल्थ वर्कर्स में देखने को मिला था, जिसमें से दो हेल्थ वर्कर की मृत्यु हो गई थी ब्रेन हैमरेज की वजह से आफ्टर ब्लड क्लॉटिंग। उसके बाद सिमिलर केस डेनमार्क में भी देखने को मिला था ब्लड क्लॉटिंग से, वहाँ भी मौतें हुई। फिर वहाँ पर एक लेडीज़, एक औरत की मृत्यु हुई थी ब्लड क्लॉटिंग की वजह से। और इसके बाद धीरे धीरे कई देशों में यह देखने को मिला, जैसे कि यूके हो गया, इटली हो गया, इन जगहों पर भी blood after vaccination blood clotting से लोगों की मृत्यु देखी गई। अब बात की जाए कि ये साइड इफ़ेक्ट क्यों देखने को मिल रहा है, जब इतनी टेस्टिंग हुई तो ये क्यों नहीं पता चला। तो जब हमारा जब इसकी डिटेल स्टडी हो रही थी वैक्सीन की और इसके टेस्ट की, लोगों पे टेस्ट किया गया था, तो उस ऐसी कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली थी। लेकिन बाद में जब ये वैक्सीन आम लोगों तक पहुंची तो कुछ लोगों में ये प्रॉब्लम देखने को मिली। अब बात की जाए कि इस ब्लड क्लॉटिंग से रिस्क की, आफ्टर वैक्सीनेशन इसके रिस्क, इसका रिस्क कितना है, तो बहुत ही माइनर रिस्क है। तो आप बिल्कुल भी डरिए नहीं कि आप वैक्सीन लगवाएंगे और आपके साथ ऐसी प्रॉब्लम होगी और आपकी मृत्यु हो सकती है। इसकी बात की जाए कि रिस्क ऑफ ब्लड क्लॉटिंग, तो बहुत से जो मेडिकल ऑर्गेनाइजेशन की डिटेल स्टडी आई है उसके बाद हमारे पास एक ठोस डाटा अवेलेबल है कि क्या रिस्क होता है ब्लड क्लॉटिंग से, मतलब आफ्टर वैक्सीनेशन ब्लड क्लॉटिंग से मृत्यु का। तो बहुत ही माइनर, बहुत ही कम इससे रिस्क होता है। तो बेटर होगा कि कोरोना से मरने के बजाय वो जो लाखों में किसी एक के साथ ही बस हो रहा है वो आप रिस्क ले लीजिए, क्योंकि कोरोना हुआ तो बहुत कम चांसेस आपको, जैसा कि सेकेंड स्ट्रेन में देखने को मिल रहा है कि ये बहुत ही विकराल रूप लिए हुए है और मैक्सिमम लोगों की इससे जान चली जा रही है। तो यहाँ पे रिपोर्ट की कुछ डाटा की बात की जाए तो जो हमारा यूरोपियन मेडिसिन एजेंसी है, जिसे आप ईएमए के नाम से जानते हैं, उन्होंने एक डाटा जारी किया है उसमें बताया गया है कि एक लाख लोगों के आप मतलब एक लाख लोगों में ऐसा एक ही केस सिर्फ देखने को मिला है कि वैक्सीन लेने के बाद उन्हें ब्लड क्लॉटिंग की प्रॉब्लम हुई है। मतलब एक लाख में किसी एक की मृत्यु इसकी वजह से हुई है। वहीं पर ब्रिटिश हेल्थ रेगुलेटर ने अपनी रिपोर्ट जारी की है। इनकी रिपोर्ट के अकॉर्डिंग क्या है, ढाई लाख लोगों में आफ्टर वैक्सीनेशन ढाई लाख लोगों में कोई एक व्यक्ति जो है इस प्रॉब्लम से पाया, मतलब ये प्रॉब्लम उसके साथ हुई है ब्लड क्लॉटिंग की और उसकी मृत्यु की आफ्टर वैक्सीनेशन। तो कहा जाए एक बहुत ही आम शब्दों में, एक आम भाषा में मैं समझाने की कोशिश करूं तो आप कार खरीदने जाते हैं तो ऐसा तो है नहीं कि कार से लोगों की मृत्यु नहीं होती, एक्सीडेंट से मृत्यु नहीं होती है। तो ऐसा तो नहीं होता है कि आप कार खरीदते नहीं हैं, जबकि आप हर दिन न्यूज़ के माध्यम से या अपने आसपास सुनते होंगे कि कार एक्सीडेंट में इतने लोग मर गए, इतने लोग मर गए। उसके बावजूद भी आप कार को खरीदते हैं और चलाते हैं, क्योंकि ज़रूरी नहीं है जो उनके साथ हुआ वो आपके साथ हो। जबकि वहाँ तो 500 में किसी एक के साथ ये केस आपको देखने को मिल सकता है एक्सीडेंट का, लेकिन यहाँ तो बहुत ही रेयर, बहुत ही माइन्यूट देखने को मिल रहा है कि एक लाख में किसी एक के साथ ऐसी प्रॉब्लम हो रही है। तो कहने का मतलब ये है कि हाँ, कुछ कंट्रीज़ में ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है कि आफ्टर वैक्सीनेशन लोगों की मृत्यु हो रही है, लेकिन ये बहुत ही रेयर है, बहुत ही कम लोगों में देखने को मिल रही है। इसलिए वैक्सीन को लेके आपके अंदर जो भी डर है वो डर निकाल दीजिए और अपना वैक्सीनेशन जाकर करवाइए। यही एक हथियार है जिससे आप अपने आप को बचा सकते हैं COVID 19 से और कोरोना से। अब बात की जाए यहाँ पे कुछ और इम्पॉर्टेंट चीज़ों की जो कि हमें जानना बेहद ही इम्पॉर्टेंट है। तो सबसे पहले एक क्वेश्चन और आता है आपके मन में कि कौन सी वैक्सीन बेस्ट है, Covaxin, Covishield या SPUTNIK V. तो कोई भी वैक्सीन, वैक्सीन तीनों ही अपने आप में बेस्ट है। आपको जो भी आसानी से अवेलेबल हो वो वैक्सीन आप लीजिए, लेकिन आप दोनों ही डोज सेम वैक्सीन का लीजिए। ऐसा ना करिए कि पहला जो है आप Covaxin का डोज लिए और दूसरा Covishield का, तो ये बिल्कुल गलत रहेगा। तो आप जो कोई भी वैक्सीन लीजिए, तीनों ही वैक्सीन अपने आप में बेस्ट हैं। अभी फ़िलहाल इंडिया में Covaxin और Covishield ही लग रहा है और स्पुतनिक भी आ चुका है और कुछ राज्यों में इसकी भी लगने की शुरुआत हो चुकी है। तो आप कोई भी वैक्सीन लगवाइए, तीनों ही वैक्सीन अपने आप में बेस्ट है। तो यहाँ से हमने बहुत से क्वेश्चन को जाना जो एक नॉर्मल व्यक्ति में वैक्सीन को लेके उठते हैं। अब थोड़ा सा हमें वैक्सीन के बारे में भी नॉलेज होना चाहिए कि आ, हमारा जो वैक्सीन है वो कितने टाइप का होता है। तो वैक्सीन की बात की जाए तो थ्री टाइप्स के वैक्सीन होते हैं। एक तो होता है पहला टाइप हमारा इनएक्टिवेटेड वैक्सीन, दूसरा टाइप होता है वायरल वेक्टर वैक्सीन का और तीसरा टाइप होता है एमआरएनए वैक्सीन का। अब इन तीनों वैक्सीन के बारे में हम जानते हैं क्योंकि आपको हर चीज़ की नॉलेज होना बेहद ही ज़रूरी होता है। आपके लाइफ का इस वक्त ये एक इम्पॉर्टेंट हिस्सा बन चुका है, तो अपने लाइफ से रिलेटेड हर चीज़ के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन जानना ज़रूरी हो जाता है। अब इन तीनों टाइप के वैक्सीन को हम जानेंगे और हमारे भारत में जो वैक्सीन यूज हो रही है वो किस टाइप में आएगी, ये सारी चीज़ें हम जानेंगे। तो सबसे पहले बात की जाए यहाँ पे इनएक्टिवेटेड वैक्सीन की। इनएक्टिवेटेड वैक्सीन की बात की जाए तो इनएक्टिवेटेड वैक्सीन क्या होता है। अब इस इनएक्टिवेटेड वैक्सीन का सबसे पहले तो एग्जाम्पल देखा जाए तो इसका एग्जाम्पल क्या होगा। इसके एग्जाम्पल में जो Covaxin है ये एक इनएक्टिवेटेड वैक्सीन होता है। अब ये वैक्सीन है क्या ये जानते हैं। तो इसमें क्या होता है कि a virus is produced in a lab, एक वायरस जिसे कि लैब में प्रोड्यूस्ड किया जाता है and treated with chemical to inactivated, उस एक्टिव वायरस को केमिकल के थ्रू इनएक्टिवेट किया जाता है। तो इसका मतलब क्या हुआ, it means that it is not harmful to you and then this virus is used as an inactivated vaccine. तो इस तरह से एक वैक्सीन को तैयार किया जाता है लैब में। पहले एक एक्टिवेटेड वायरस को क्या किया जाता है, उसमें एक केमिकल से उसे इनएक्टिवेट किया जाता है, फिर उसे ही वैक्सीन के रूप में इंजेक्ट किया जाता है। तो ये होता है इनएक्टिवेटेड वैक्सीन, जिसका एग्जाम्पल हमारा क्या है, Covaxin है, जो कि बहुत से लोगों को लग चुका है। सबसे पहले Covishield आया, फिर Covaxin आया, मेड इन इंडिया है। फिर दूसरी बात की जाए, दूसरे टाइप की बात की जाए वैक्सीन की, तो वायरल वेक्टर वैक्सीन है। इसके एग्जाम्पल की बात की जाए तो वायरल वेक्टर वैक्सीन का एग्जाम्पल हमारा कौन सा है, Covishield और स्पुतनिक है। तो स्पुतनिक वैक्सीन अभी हाल ही में, SPUTNIK V वैक्सीन अभी हाल ही में हमारे इंडिया में आ चुकी है, जो कि एक रशिया की वैक्सीन है।
तो ये दो टाइप जो है हमारा वायरल वेक्टर वैक्सीन के अंतर्गत आएगा। अब इसको भी जानते हैं कि वायरल वेक्टर वैक्सीन तैयार कैसे होता है। तो ये आ, ये वैक्सीन क्या होती है? इन Covishield, सबसे पहले Covishield की बात की जाए तो इन Covishield अ चैम्प, इसमें क्या होता है, एक चिंपैंजी होता है, इसके एडिनोवायरस इज टेकन, उसके एडिनोवायरस को लिया जाता है। Adenovirus is the name of a family of virus, तो ये एक वायरस की फैमिली का नेम है। The genetic code in the chimpanzee virus is replaced with the genetic code of the SARS-CoV-2। तो SARS-CoV-2 यही कोविड वायरस का नाम है, SARS-CoV-2। इस जो चिंपैंजी वायरस का जेनेटिक कोड था उसको रिप्लेस किया जाता है SARS-CoV-2 में वायरस में। फिर क्या होता है कि SARS-CoV-2 is the virus that causes COVID-19. So a chimpanzee virus that has the genetic code of SARS-CoV-2 virus like a vaccine in your body, this is known as viral vector vaccine. तो हमारा ये जो दूसरे टाइप का वैक्सीन है ये क्या कर रहा है ये आपको समझ में आ गया होगा। इसमें एक चिंपैंजी एक चिंपैंजी के एडिनोवायरस को लिया जाता है और उसे जो है आ, हमारे वैक्सीन के रूप में कन्वर्ट किया जाता है। इसके बाद हमारा ये जो SARS-CoV-2 है ये क्या होता है, ये is the virus that cause COVID nineteen. तो ये एक वायरस है जो कि हमारे अंदर COVID 19 को कॉज करता है। इस तरह से आपको देखने को मिला कि ये वायरल वेक्टर वैक्सीन कैसे वर्क करता है। अब बात करते हैं यहाँ पर हमारे SPUTNIK V की, तो ये रसिया की वैक्सीन है। रसिया की SPUTNIK V वैक्सीन जो है ये भी हमारा वायरल वेक्टर वैक्सीन है, लेकिन इसमें चिंपैंजी के एडिनोवायरस की बजाय ह्यूमन का एडिनोवायरस यूज किया जाता है। बस इतना ही डिफरेंट है इसमें। तो हमारा जो यहाँ पे मैंने बताया कि जो चिंपैंजी वायरस है वो क्या कर रहा है, यहाँ पे एक वेक्टर की तरह कार्य करता है। जैसे कि मच्छर जो है वो एक वेक्टर की तरह हमारी बॉडी में कार्य करता है, क्योंकि यह डेंगू मलेरिया का वेक्टर कहा जाता है, मतलब इससे डेंगू और मलेरिया होता है। बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पर चिंपैंजी वायरस भी क्या कर रहा है, एक वेक्टर की तरह कार्य कर रहा है। It is getting into our bodies and infecting us with the SARS SARS CoV two genetic code so that our body can build up immunity against it. तो ये था हमारा वायरल वेक्टर वैक्सीन के बारे में।
तीसरा वैक्सीन की बात की जाए तो mRNA वैक्सीन जो कि फ़िलहाल इंडिया में नहीं आई है और इसके इंडिया में आने की बहुत ही कम पॉसिबिलिटी है। तो mRNA वैक्सीन में कौन सी वैक्सीन आएगी इसके अंतर्गत? तो इसमें फाइजर वैक्सीन और मॉडरेना वैक्सीन आएगा। ये दोनों वैक्सीन mRNA वैक्सीन की श्रेणी में आता है, जो कि तीसरा टाइप का वैक्सीन है। इसको समझा जाए तो ये वैक्सीन कैसे वर्क करता है इसके बारे में आगे मैं बताती हूँ। ये आप देख रहे होंगे ये SARS-CoV-2 वायरस है। इस वायरस से ही हमें क्या होता है, COVID 19 होता है। यहाँ पे आपको ये जो रेड रेड चीज़ें दिख रही हैं, ये रेड थिंग्स क्या होती हैं, ये बॉल शेप्ड जो आपको दिख रहा है ये स्पाइक प्रोटीन कहलाता है, ये रेड वाला। ये स्पाइक प्रोटीन से ही क्या होता है, इसी से mRNA लिया जाता है, क्योंकि हमारी बॉडी, आपको पता होगा कि ह्यूमन बॉडी में डीएनए होता है, आरएनए नहीं होता है। वायरसों में आरएनए होता है। तो ये जो SARS-CoV-2 जो COVID 19 का वायरस है, इसमें ये जो रेड कलर का दिख रहा है बॉल आपको, यहाँ से स्पाइक प्रोटीन निकाला जाता है और इसी स्पाइक प्रोटीन से mRNA लिया जाता है, जिससे कि वैक्सीन बनती है और वही हमारे बॉडी में इफेक्ट करके हमें कोविड से बचाती है। तो ये तो रहा पूरा तीनों टाइप के वैक्सीन का। mRNA वैक्सीन की बात की जाए तो मैसेंजर आरएनए वैक्सीन होता है। यहाँ पे आगे आपको डीएनए और आरएनए का स्ट्रक्चर मैं दिखाती हूँ। ये डीएनए का स्ट्रक्चर है, जैसा कि यहाँ पर मेंशन है। डीएनए जो है वो double helical double stranded structure होता है, जो कि हमारी बॉडी में होता है, और आरएनए हमारी बॉडी में नहीं होता है। ये सिंगल स्टैंडर्ड स्ट्रक्चर होता है जो कि वायरसों में पाया जाता है, वायरस में होता है। जो स्पाइक प्रोटीन की बात मैंने की कि स्पाइक प्रोटीन से यही mRNA को निकाला जाता है और यही हमारी बॉडी के अंदर वैक्सीन की तरह कार्य करता है। तो इस तरह से तीनों टाइप की वैक्सीन को हमने जाना। अब मैं इमेज के द्वारा आपको तीनों टाइप की वैक्सीन को दिखा देती हूँ। ये हमारा Covaxin है, Covaxin जो कि भारत में निर्मित है, और उसके बाद ये Covishield है जो कि सेकेंड टाइप का वैक्सीन मैंने बताया, वो है Covishield और SPUTNIK V. इसके बाद थर्ड टाइप में बताया मॉडर्ना वैक्सीन, और कौन सा वैक्सीन थर्ड टाइप में आया हमारा फाइजर वैक्सीन। तो इस तरह से आपने वैक्सीन के बारे में जाना, वैक्सीन की टाइप के बारे में जाना और उसके कुछ सिम्टम्स जाना कि आफ्टर वैक्सीनेशन क्या-क्या आपकी बॉडी में चेंज हो सकता है।
तो उम्मीद है इस वीडियो के माध्यम से आपको काफ़ी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी और आपके मन में उठ रहे बहुत से सवालों के जवाब भी आपको मिल गए होंगे। तो आप अपना वैक्सीनेशन ज़रूर करवाइए। जो भी इसके प्रोटेक्शन के लिए गाइडलाइन जारी की जाती है उस पर आप ध्यान रखिए। वैक्सीन का जो असर की बात की जाए तो वो आफ्टर सिक्स वीक के बाद ही होता है, उस वो हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करता है। और बाकी फर्स्ट डोज लेने के बाद ये हमारी बॉडी को सेवेंटी परसेंट तक प्रोटेक्शन देता है, लेकिन आफ्टर सेकेंड डोज ये हमारी बॉडी को नाइन्टी फाइव परसेंट तक प्रोटेक्शन देता है। बाकी हंड्रेड परसेंट की बात नहीं की जा सकती। वैक्सीन से हमें हंड्रेड परसेंट प्रोटेक्शन मिल सकता है। बस वैक्सीन लेने से ये फ़ायदा होता है कि आपको हॉस्पिट अगर आप वैक्सीन लेने के बाद कोरोना इन्फेक्ट होते हैं तो हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। आप नॉर्मली अपने घर में रह के ठीक हो सकते हैं। बहुत ही रेयर चांस है कि आफ्टर वैक्सीन किसी की डेथ हो। तो इस तरह से वैक्सीन आपको जो है वो मृत्यु से बचाता है और ये जो बहुत भयानक रूप ले रहा है हमारी बॉडी में कोरोना, उन सभी से हमें सेफ करता है। तो वैक्सीन आप सभी लीजिए। इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आपके मन में थे वो मैंने क्लियर करने की कोशिश की अपने इस वीडियो के माध्यम से। बाकी अगर आपके मन में कोई और भी सवाल है वैक्सीन को लेके, CORONA VIRUS को लेके, तो ज़रूर कमेंट करिएगा। हम नेक्स्ट वीडियो में उससे रिलेटेड आपको सारे जवाब देंगे। तो वीडियो कैसा लगा हमें अपनी सजेशन ज़रूर दिया करिए। अच्छा लगा हो तो लाइक किया करिए, शेयर किया करिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स में। अपने नेक्स्ट वीडियो में हम फिर से मिलते हैं, तब तक घरों में रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।